अस्सलाम अलेकूम कैसे आप सब लोग उमीद करती हूँ कि आप सब खेरियत से होंगे नगमा किचन में आप सभी का स्वागत है तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुती मज़ेदार रेसेपी तो चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आज मैं क्या बना रही हूँ तो आज मैं बनाने जा रही हूँ क्रिस्पी चीजी चिकन ड्रम स्टिक मेरे तरीके से तो आईए देखते हैं कि मैं किस तरीके से बना रही हूँ यहां देखिए मैं यह चिकन लेकपीस ले ली हूँ तो यह मैं ले ली हूँ 5 और इस पर देखिए इस तरीके से मैं कट लगा दी हूँ तो सबसे पहले हम चिकन को बॉइल होने के लिए रख देते हैं यहां पर देखिए मैं यह कड़ाई रख दी हूँ इसमें में डाले दी हूँ चिकन गैस अभी चालू नहीं है तो यह देखिए चिकन में डाल दी हूँ तो इसमें में डालती हूँ एक चम्मच भर के अधरक लसन का पेस्ट यह देखिए इसमें डाल दूँगी में एक चम्मज भर के नमक अब इसमें मैं डाल लेती हूँ पानी तो पानी में दो कप के करीब डाल रही हूँ अच्छे से एक बार इसको मिक्स कर लेंगे गैस कर देते हैं चालू गैस में चालू कर दी हूँ अब हम चीकन को अच्छे से गलने तक बॉइल कर लेंगे तो ये देखिए पानी अच्छे से बॉइल होने लगा है तो अब हम धक्कन लगा करके कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए हम पका लेंगे ताकि हमारा चीकन अच्छे से सॉफ्ट हो जाए गल जाए तो चलिए मैं इसको ढख देती हूं चलिए पंदरा मीनिट हो गया हम चेक कर लेते हैं चीकन को तो यह देखिए चीकन हमारा अच्छे से गल गया है तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसमें से हम चिकन को निकाल लेते हैं तो ये देखिए चिकन को मैं निकाल ली हूँ तो अभी ये बहुत गरम है इसको पहले हम थोड़ा सा थंडा होने देते हैं चलिए चिकन थंडा हो गया है तो मैं इसको हड़ी से अलग कर देती हूँ ये देखिए कितने आसानी से निकल जा रहा है तो इस तरीके से मैं अलग कर दे रही हूँ तो यह देखिए चीकन को मैं हडडी से अलग कर दी हूँ यह देखिए इस तरीके से और यह चीकन ले ली हूँ मैं तो आप मैं मिक्सर के वाटी में डाल करके इसको मैं पीस लूँगी अगर आपके पास चौपर है तो आप उसमें भी कर सकते हैं मेरे पास नहीं है तो मैं मिक्सर के वाटी में डाल करके पीस हूँगी तो चलिए मैं इसको डाल देती हूं उसमें यह देखिए मिक्सर के वाटी में मैं डाल दी हूं चीकन को तो इसको मैं पीस करके ले के आती हूँ, फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ तो ये देखिए चिकन को मैं इस तरीके से पीस ली हूँ, ये देखिए तो मैं फिर से आप लोगों को बता दे रही हूँ, अगर आपके पास चौपर है तो आप चौपर में भी यही चीज कर सकते हैं, अगर नहीं है तो इसी तरह से मिक्सर के वाटी में डाल करके इस तरीके से पीस लेना चीकन को, तो चलिए इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, सब यह देखिए आलू को मैं ग्रेट कर लिए इस तरीके से तो यह में डाल देती हूं इसमें चीकन में तो आप इसमें में डाल दूँगी, यह ग्रेट किया हूँ चीज, तो यह में अमूल का तीन छोटा क्यूब ली थी, आप कोई भी इसमें चीज डाल सकते हैं, अपने मन पसंद का, तो यह एक कप के करीब होगा, तो यह भी में डाल देती हूं इसमें अब इसमें में डाल दूँगी, एक छोटा चम्मज भर के नमक, तो नमक ध्यान से डालिएगा, चीकन में भी हम पहले नमक डाले हैं, अब इसमें डाल देंगे, एक चम्मज भर के काली मिर्च का पावडर, एक चम्मज डाल देंगे लाल कूटी वे मिर्च, एक चम्मज डाल देंगे जीरा पावडर, एक चम्मज लाल मिर्ची पावडर, और ये दो मैं हरी मिर्ची ले लिए हूँ, इसको देखे बारिक में काट लिए हूँ, तो ये भी मैं डाल देती हूँ इसमें अब इसमें डाल देंगे ये एक चम्मच बारिक चौप किया हुआ लसन इसमें डाल देंगे हम बारिक कटा हुआ हरा धनिया अब इसमें में डाल दूँगी यह आधा निम्बू का रस अब हम सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह देखिए मैं सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर दी हूँ तो चलिए अब हम फटा-फट से बनाते हैं कि तो चलिए हम बनाते हैं तो मैं इसमें से थोड़ा सा यह लेती हूँ अब हड़ी लेए हम इसको इस तरह के से है करे जो हाज कि, हाज Do इस तरीके से हमें बना लेना है तो यहे देखिये मैं इस तरीके से सारे बना करके ले ली हूँ और यहां पे मेले ली हूँ यह मैझा और यह फेटा हुआ अंड़ा में ले ली हूँ और यहां पे मैं ले ली हूँ यह ब्रेड Rh arrived तो सबसे पहले हम इसको मैदे से कोट करेंगे यह देखे इस तरीके से देखे इस तरीके से फिर उसके बाद हम अंडे में डीप करेंगे इसको अंडे में थोड़ा सा नमक डाल करके फेट ली थी इस तरीके से अंडे में डीप करने के बाद हम ब्रेड क्रम लगा देंगे तो यह देखे इस तरीके से हम सारे चिकन में लगा लेंगे तो चलिए पेले में लगा लेती हूँ फिर उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगी तो यह देखे मैं इस तारीके से मैदा वर ब्रेड क्रम से कोट कर ली हूँ तो अब इसको हम करेंगे डीप फ्राई यह देखिए तो चलिए फटा-फट से हम इसको फ्राई करते हैं यहां पर देखिए मैं तेल गरम होने रख दी थी तेल हमारा अच्छे से गरम हो गया है तो इसमें मैं एक-एक करके चिकन डालती क्पूल मैं एकूल लूँ झालती हमारा अच्छे से यहां प्राई अबालती हमारा अच्छे से नच्छे से फिस्ट प्राई रख भूब अच्छे से क्रिस्पी गोल्डेन होने तक फ्राई कर लेंगे हम इसको निकाल लेती हूँ माशालला इतने अच्छे से फ्राई हुआ है यह देखिए अच्छे से एक दम क्रिस्पी हो गया है यह देखिए इसी तरीके से हम बाकी के भी चिकेन को फ्राई कर लेंगे तो मैं दो-दो करके फ्राई कर रही हूं तो यह देखिए माशाला यह हमारा क्रिस्पी चिकन डॉम स्टिक बन करके तयार हो गया और मैं आप लोगों को दीखाती हूं कि कितना क्रिस्पी बना है यह देखिए यह देखिए उपर से एकदम क्रिस्पी है यह मैं आप लोगों को तोड़ कर भी दिखाती हूं यह देखिए माशाला आप लोग भी जरूर बनाना इस तरीके से और बताना कि कैसा लगा आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर कर देना तो चलिए फिर मिलती हूं नेक्स वीडियो में एक और एसेपी के साथ तोबी के लि लाह अफिज दूआ में याद रखना